नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका सॉलजर संदीब कटारिया और स्वागत है आप सभी दर्शकों का आप ही के चैनल पर मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ इस महा के लिए आपकी राशी का राशी फल और आपके राशी फल में शामिल होंगे जनरल ट्रेंट्स, करियर, मनी और फिनेंस, रिलेशनशिप, मैरेड लाइफ, एड्यूकेशन, फैमली लाइफ, हेल्थ और भी बहुत कुछ इसके साथ-साथ हम चर्चा करेंगे इस महीने में ग्रहों के गोचर के बारे में, इसके साथ-साथ इस महीने के कुछ खास दिन और प्रमुक त्योहार अगर आप अन्य राशियों के राशी फल को भी देखना चाहते हैं, तो प्ले लिस्ट का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उपर भी आई-कार्ड में लगा हुआ होगा, जिस पर आप क्लिक करके अपनी मन चाही राशी का वीडियो देख सकते ह तो चलिए अब बात करते हैं विस्तार से आपकी राशी फल के बारे में में मीन राशी में प्रवेश करेंगे, इस महीने ब्रेस्पति जी बुद्ध, शनी, राहू और केतु कोई राशी परिवर्तन नहीं करेंगे इस समय कुम राशी के स्वामी शनी आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं ये गोचर कुम राशी के जातकों के लिए काफी कुछ संकेत दे रहा है सकारात्मक रूप से देखें तो विश्टेश यात्राओं की संभावनाय बनेंगी और नकारात्मक पक्ष पर नुकसान ये स्वास्त समस्या पर खर्चे की संभावनाय शामिल होंगी इस समय आपका साहस और आत्मेशास कस्तर बहुत बढ़ सकता है आपकी आए आपकी आवश्चक्ताओं को पूरा करने और परिवार को खुश रखने और आराम दायक जीवन के लिए परियाप्त हो सकती है कुमराशी के जो जातक बैंक से लोन लेने का प्रयास कर रहे हैं तो आप इस दोरान इसे प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं आपका घरेलू जीवन मधुर और आनंद में रहेगा क्योंकि आप मिटिरिलिस्टिक यानि की बहुतिक रूप से अच्छी प्रगति करेंगे माता जी के स्वास्त पर आपको कुछ अधिक ध्यान देने के आवशक्ता पर सकती है जबकि उनके साथ कुछ समय के लिए मतभेद रहने की निसंभावना है इस समय आप अपने भाई बेहनों की मदद से भी लाब कमा सकते हैं इस समय की दिल्चस्प बात ये रहेगी कि कुछ अनुखे अंदाश से आपके बच्चे आपको आपके भाग्य, सुख और सम्रिधी में योगदान दे सकते हैं इस महीने जैसे जैसे दिन बीतेंगे वैसे वैसे आपका प्यार बहतर हो सकता है कुमराशिके कुछ जातक जो विवाहित हैं या रिलेशनशिप में हैं उनके जीवन में रोमान्स खिल सकता है विवाहित जोडों का एक इंटिमीन बॉन्डिंग का आनिद लेने की संभावना है इससे आपका घरेली जीवन भी सुख़द हो सकता है कुछ कुमराशी के जातक अपने जीवन साथी से या उनके माध्यम से कुछ आए की उमीद भी कर सकते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप से पूछना चाहूंगा कि क्या आप अपनी कुंडली को पढ़ना सीखना चाहते हैं क्या आप अस्टॉलोजी सीखना चाहते हैं यदि हां तो मैं एक पांच दिन की एक घंटा प्रति दिन की वर्क्षप ऑनलाइन अस्टॉलोजी की उपर कंड़क कर रहा हूं यह होगी हर सोवार को शाम को 6 बजे से लेकर 7 बजे तक लगभग और यह वर्क्षप समाथ होगी शुक्रवार को लगभग 7 बजे इस workshop की क्या details हैं ये सब हमने नीचे description box में लिख दिया है और इस workshop को आप कैसे join कर सकते हैं बस एक इतनी सी छोटी सी धनराशी जमा करके online आप इस workshop को join कर सकते हैं तो फिर देर किस बात की मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ और इस workshop को मैं swim conduct करूँगा तो जल्दी से आईए ये ये इस workshop में तो आईए अब बात करते हैं बाकी के राशी फल के बारे में कुम राशी के विद्यारती इस समय पढ़ाई में अधिक रूची ले सकते हैं आप उच अंक भी प्राप्त कर सकते हैं और जिसको अंग्रेजी में कहते हैं सामाने तोर पर जातकों के प्रयास सफल हो सकते हैं आप मेंसे कुछ जातक खेल में भी बहतरीन प्रदर्शन करेंगे आपके लिए सला है कि किर्पया आप अपने स्वास्ति का पूरा ध्यान रखे और अपने माता पिता और शिक्चों की सलाह पर ध्यान जरूर दे आपके स्वास्ति में सुधार हो सकता है लेकिन आप ठंड के कारण कान नाग गले की समस्याओं से थोड़ा पीडित हो सकते हैं फिर भी ये जल्दी ही ठीक हो जाएंगे लेकिन भविश्य में अनावश्यक चिकित्सा खर्चों से बचने के लिए कृपा अपने स्वास्ते और आहा नियंतरन को बनाए रखने में थोड़ा विशेश रूप से ध्यान रखे इस संबन में योग और ध्यान का अभ्यास करने से मदद मिल सकती है अक्टूबर के महीने को आप एक लाबदायक महीना ही माने इस दोरान ग्रय आपको आश्यवात दे रहे हैं ऐसा सोचे इसलिए आप बिना किसी तनाव के बैठें आराम करें और जीवन का आनन ले अब हम बात करेंगे इस महीने के कुछ खास दिनों और तेहरों के बारे में दो अक्टूबर को गांधी जेन्ती, सोला अक्टूबर अधिक मास समाप्ती, सत्रा अक्टूबर नवरात्री आरम 24 अक्टूबर माहनवमी, 25 अक्टूबर दशेहरा, 30 अक्टूबर शरत पूर्णिमा और 31 अक्टूबर मेरशी बानमी की जेन्ती तो ये था आपकी राशी का राशी फल इस महा के लिए दोस्तों अगर आप जोतिश में रूची रखते हैं और जोतिश में बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ना चाहते हैं या जोतिश से संबंदित, धर्म से संबंदित आप आर्टिकल्स पढ़ना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, आप हमारी वेबसाइट हिंदी.topsorger.blog पर जाकर भी आप बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और दोस्तों मुझे आपके प्रोसाहन, आपके प्यार की हमेशा आवशकता रहेगी इसलिए इस वीडियो को लाइक करें और यादा से यादा शेयर करें आने वाला महिना आपके लिए मंगल मैं हो, आपको खुशाली मिले, तरक्की मिले ऐसी मेरी परमपिता प्रमातना से प्राथना है नमस्कार आपके लिए प्राथना आपके लिए आपके लिए झापके लिए जापके लिए आपके लिए भागी